हाल ही में WHO की ओर से दुनिया में कैंसर की स्थिति को लेकर के एक रिपोर्ट जारी की गई है, जो रिपोर्ट ये बताती है कि साल 2050 तक दुनिया भर में कैंसर के जो मामले हैं उसमें 77% तक की वृद्धि देखने को मिल सकती है। तो आज इस वीडियो में हम इसी विषय पर बात करेंगे, इसी रिपोर्ट को समझेंगे और साथ ही भारत में कैंसर की क्या स्थिति है एक बार उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS चैनल की इस नई वीडियो में। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले एक बार हम बात कर लेते हैं वीडियो की रूपरेखा की। तो वीडियो की रूपरेखा में बेसिकली सबसे पहले हमने खबर पर बात की, खबर के बाद हम WHO की जो रिपोर्ट आई है उस पर बात करेंगे। इसके अलावा भारत में कैंसर की क्या स्थिति है उसको भी समझेंगे, संबंधित चुनौतियों पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ रिपोर्ट में जो सुझाव दिए गए हैं, जो रिकमेंडेशंस दी गई हैं उन पर भी बात करेंगे और एक प्रश्न पर भी चर्चा होगी। प्रश्न आपका प्रीलिम्स का है और आप वीडियो में बताए गए तथ्यों के आधार पर इस प्रश्न को आसानी से हल कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो पूरा टॉपिक है इसे आप जीएस पेपर टू और स्वास्थ्य के खंड से जोड़कर देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो की यहाँ पर शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं WHO की रिपोर्ट की कि आखिर रिपोर्ट क्या बताती है। तो WHO की कैंसर संस्था है, कैंसर संस्था का नाम है आपका अंतर्राष्ट्रीय कैंसर अनुसंधान एजेंसी। तो ये एजेंसी WHO के लिए काम करती है और इसी एजेंसी ने कैंसर को लेकर के रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट क्या बताती है? रिपोर्ट ये बताती है कि 2050 तक दुनिया भर में कैंसर के जो नए मामले हैं उन मामलों की संख्या जो है 35 मिलियन तक पहुंच सकती है। इसका यह मतलब हुआ कि अगर 35 मिलियन तक पहुंचता है तो अभी से अगर आप देखें 2022 से अगर आप इसकी तुलना करें तो ये 77% तक की वृद्धि को दर्शाता है। यानी कि 2022 में अगर आप मामलों को देखें तो 2022 में जो मामले हैं वो आपका 20 मिलियन कैंसर के मामले आपके रिकॉर्ड हुए थे, जिसमें आपको 9.7 मिलियन डेथ देखने को मिली थी। अब इसमें 20 मिलियन के साथ साथ 35 मिलियन और जुड़ जाएगा और ये 2050 का आंकड़ा होने वाला है, ऐसा इस रिपोर्ट में बताया गया है। इसके अलावा रिपोर्ट कारणों पर भी बात करती है। अगर आप कारण देखें तो तंबाकू आपका एक सबसे बड़ा कारण है, शराब एक बड़ा कारण है, मोटापा एक बड़ा कारण है, ओबेसिटी, इसके अलावा वायु प्रदूषण। तो ये चार कारण हैं जिन कारणों की वजह से आपको दुनिया भर में कैंसर के मामलों में सबसे ज्यादा वृद्धि देखने को मिलेगी। इसके अलावा रिपोर्ट में ट्रेंड की भी बात की गई है कि कैंसर के मामलों को लेकर हमें किस तरह के ट्रेंड देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि एक ट्रेंड ये रहा है कि दुनिया भर में एक ट्रेंड ये रहने वाला है जो कि रिपोर्ट बताती है कि दुनिया भर में 2050 तक जो विकसित देश हैं वहां पर संख्या के मामले में कैंसर के सबसे ज्यादा मामले जो हैं, कैंसर के सबसे ज्यादा जो केसेस हैं वो देखने को मिलेंगे।
वहीं दूसरी तरफ 2050 तक अगर आप देखें तो जो गरीब देश होने वाले हैं वहां पर प्रतिशत के मामले में सबसे ज्यादा जो है आपको आंकड़े दिखाई देने वाले हैं। तो संख्या के मामले में अगर आप बात करेंगे तो सबसे ज्यादा केस विकसित देशों में आएंगे और प्रतिशत के मामले में अगर आप बात करेंगे तो गरीब देशों में सबसे ज्यादा केस आपको दिखाई देंगे। और रिपोर्ट ये बताती है कि कुछ गरीब देश ऐसे भी होने वाले हैं जहां पर कैंसर का जो दर है वो 142% तक बढ़ सकती है। इसके अलावा ये तो हमने कैंसर की स्थिति की बात की है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि भारत में कैंसर की क्या स्थिति है, एक बार उसको भी देख लेते हैं। तो दो हज़ार उन-, 2012 से 2019 के आंकड़े के अगर आप देखेंगे तो इस अवधि के दौरान दुनिया भर में, खासतौर पर भारत में अगर आप बात करें तो तेरह लाख बत्तीस हजार दो सौ सात कैंसर के मामले रिकॉर्ड किए गए। इसमें से तकरीबन 3.2% जो मामले थे वो आपका 14 वर्ष तक की उम्र के बच्चों के बीच रिकॉर्ड किए गए, जबकि 4.6% जो मामले थे वो आपका 19 वर्ष तक के बच्चों में रिकॉर्ड किए गए। इसके अलावा एक रिपोर्ट ये भी बताती है कि दुनिया भारत में 9 में से एक भारतीय अपने पूरे जीवन काल में एक ना एक बार कैंसर की स्थिति का सामना जरूर करता है। इसके अलावा महिलाओं में अगर आप कैंसर की घटना की बात करें तो महिलाओं में कैंसर की घटना सबसे ज्यादा होती है। जैसे 2020 का डेटा यह बताता है कि भारत में एक लाख महि-, प्रति एक लाख महिला पर 103 महिलाओं को कैंसर का सामना करना पड़ा था, जबकि पुरुषों में ये जो संख्या है वो 94.1 के आसपास है। तो महिलाओं में अगर आप देखेंगे कैंसर के मामले ज्यादा हैं। अगर पुरुषों में कॉमन टाइप ऑफ कैंसर देखें तो सबसे कॉमन टाइप ऑफ कैंसर जो है वो है आपका पौरुष ग्रंथि का कैंसर, यानी कि प्रोस्टेट कैंसर। इसके अलावा दूसरे भी कैंसर आते हैं, जैसे फेफड़ों का कैंसर हो गया, लंग कैंसर हो गया, माउथ कैंसर हो गया, इसके अलावा आपका पेट और जीभ का कैंसर हो गया। ये तो पुरुषों की बात हुई। महिलाओं की अगर आप बात करें तो यहाँ पर आपको ब्रेस्ट कैंसर सबसे ज्यादा देखने को मिलता है। इसके अलावा आपका गर्भाशय ग्रीवा का कैंसर हो गया, गर्भाशय हो गया, फेफड़े हो गए, तो ये कैंसर के मामले आपको महिलाओं और पुरुषों में देखने को मिल जाते हैं। ये भारत में हमने स्थिति की बात की। अब संबंधित चुनौतियों की बात करते हैं कि क्या-क्या चैलेंजेस हमारे सामने मौजूद हैं। तो पिछले 50 वर्षों में अगर आप डेटा को देखेंगे तो महिलाओं के बीच में सर्वाइकल कैंसर की जो रेट है उसमें आपको बहुत व्यापक स्तर पर कमी देखने को मिली है। इसकी वजह यह है कि अब भारत में भी आप देखेंगे, दुनिया में भी देखेंगे तो विवाह की जो आयु है वो धीरे-धीरे बढ़ती जा रही है, जिसकी वजह से सर्वाइवल कैंसर की रेट, सर्वाइकल कैंसर की रेट कम हो रही है। इसके अलावा कम बच्चों की भी ये, ये भी एक बड़ी वजह है कि सर्वाइकल कैंसर कम हो रहा है। इसके अलावा बेहतर स्वास्थ्य देखने को मिलता है, सैनिटेशन देखने को मिलता है, इसके अलावा टीकाकरण देखने को मिलता है, जिसकी वजह से ओवरऑल सर्वाइकल कैंसर जो है वो कम हो रहा है। इसके अलावा तंबाकू से संबंधित जो कैंसर है, जैसे मौखिक कैंसर हो गया आपका, ग्रासनली का कैंसर है, तो इसकी दर में भी कमी आ रही है। इसकी वजह यह है कि दुनिया भर में तंबाकू को लेकर अब कड़े नियम बनाए गए हैं। पब्लिक पब्लिक स्पेस पर आप तंबाकू का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, आप स्मोकिंग नहीं कर सकते हैं। तो ये दो प्रकार के जो कैंसर हैं वो कम हुए हैं। लेकिन अगर आप तीसरे प्रकार का कैंसर देखेंगे, खासतौर पर महिलाओं में ब्रेस्ट कैंसर की जो संख्या है वो पिछले कुछ समय में बहुत तेजी से बढ़ी है। इसकी एक वजह यही, इसकी वजह यही है कि जो महिलाएं हैं वो देरी से शादी कर रही हैं। ये ब्रेस्ट कैंसर का एक बड़ा कारण जो है सोशल रीजन सामने निकल करके आता है। इसके अलावा स्तनपान ना कराना भी एक बड़ा रीजन है और उच्च प्रोटीन आहार ये भी एक बड़ा रीजन माना जाता है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो भारत में बीते दिनों आपको याद होगा कि एक रिपोर्ट पब्लिश हुई थी द हिंदू में, जिसमें बताया गया था कि जो, जो कैंसर का स्क्रीनिंग रेट है वो मात्र 1.2% के आसपास है सर्वाइकल कैंसर का। तो भारत में स्क्रीनिंग रेट भी बहुत ज़्यादा कम है, इसको बढ़ाने की भी ज़रूरत है। तो ये हमने संबंधित चुनौतियों की बात की। अब एक बार इस संबंध में रिपोर्ट में क्या सुझाव दिए गए हैं उन सुझावों की बात हो जाए तो सबसे पहला सुझाव यही है कि भारत में, दुनिया भर में जो भी सरकारें हैं उनकी जिम्मेदारी है कि वो अपने नागरिकों को कैंसर को लेकर के जागरूक करें, खासतौर पर महिलाओं को ब्रेस्ट कैंसर को लेकर के, सर्वाइकल कैंसर को लेकर के जागरूक किया जाए ताकि वो समय-समय पर अपनी स्क्रीनिंग करवाती रहें। तो जागरूकता अभियान चलाना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा क्योंकि 2050 तक हमने देखा कि कैंसर का जो बर्डन है वो बढ़ने वाला है, भारत पर भी बढ़ेगा, दुनिया के जो दूसरे देश हैं उन पर भी बढ़ेगा। तो इस बढ़ते हुए कैंसर का जो दबाव है, जो बर्डन है, उससे निपटने के लिए इंपॉर्टेंट है कि हम अभी से हमारा जो हेल्थ सिस्टम है उसको बहुत ज़्यादा मजबूत करना शुरू कर दें, उसमें और ज़्यादा चीज़ें ऐड करना शुरू कर दें ताकि हेल्थ सिस्टम को और ज़्यादा बेहतर बनाया जा सके। तो अगला सुझाव यही है कि हमें अपने स्वास्थ्य क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा संसाधनों को निवेश करने की ज़रूरत है। ये हमने यहाँ पर सुझावों पर बात कर ली है। तो यहाँ पर जो हमारा करंट अफेयर का सेगमेंट था वो समाप्त होता है और अब अंत में एक प्रश्न पर भी बात हो जाए। तो आज का हमारा प्रीलिम्स का जो सवाल है वो आपसे पूछता है कि पुरुषों के बीच में कैंसर का सबसे प्रमुख कारण क्या है, सबसे प्रमुख प्रकार क्या है। हमारे ऑप्शन है option A prostate cancer, option B फेफड़ों का कैंसर, ऑप्शन सी मौखिक कैंसर या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो कमेंट बॉक्स में सवाल का जवाब देना आप बिल्कुल मत भूलिएगा और मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे कल, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।